हमारे साथ मोवजूद हैं वसीमरीजभी बोलू कि वसीमरीजब की जितें नरायन सिंग कैसे हो गया आप चीदे बिल्कुल जो कहते हैं अपर कास्ट अब जो तो दोस्तों आज इनका इंटर्व्यू पत्कार ने लिया इतना जवर्दस इनकी धज्या उड़ाई कि मज़ा आगया वीडियो देखने में तो दोस्तों आप लोग वीडियो में बने रहें वीडियो अच्छा रगे तो वीडियो को लाइक जरूर किजिएगा आप लोग वीडियो देखिए हमारे साथ मौझूद है वसीम रिजभी बोलू की जिते नरायन सिंग कैसी हो गए आप सीधे बिल्कुल बनते हैं अपरकास में घुज गए अभी कल को आए जुम्मा जुमा अपरकास बन गए आप जाटों क्यों नहीं बने यादों क्यों नहीं बने पुर्मी क्यों नहीं क्योंने से हिंदूं को किसी हिंदूं के बनाते हैं नाया जोगे नफाटर हिंदू हिर्द्नल फिक्ते सम्राठ जिते न नरायन सिंग Igdha मेन जाने का दिखिए वाँ चितेन नरायन सिंग त्यागी भूत पूर में वसीम रिजवी हुआ करते थे और अभी हिंदू बने हैं दो-धाई साल पहले तो जाहिर बात है कि जैसे नया मुल्ला प्याज बहुत खाता है वेसे ही कट्टक दोन बड़े हुए है हमारे साथ मौझूद है वसीम रिजवी बोलू की जितने नरायन सिंग कैसी हो गए आप सीधे बिल्कुल कहते हैं अपरकास में घुज़ गये अभी कल को आए जुम्मा जुम्मा और सीधे अपरकास बन गए आप जाटों क्यों नहीं बने यादों क्यों नहीं बने कुर्मी क् गलेरिया क्यों नहीं बने कहार क्यों नहीं बने सिद्धे सिंग क्यों बन गए मैं हिंदू हूँ तो सिंग क्यों बन गए हिंदू मैं सिंग इसलिए बन गया कि जिसने मुझ को एडाप्ट किया हिंदू धार में वो अरे हम लोग तो अपने लोगों को अडाप्ट करते हैं नहीं जल्दी आपको कहां से अडाप्ट कर लेंगे देखे अडाप्ट किया अपने लोगों को तो हम लोगों रूपी बीटी करिस्ता कायम करते नहीं है और आप अभी आएं आपको हम अडाप्ट कर लेंगे लेकिन ये जो चीजे अगर आप नारा देते हो कि आप सनातन में घर वापसी करो वो नारा है नारा नारा नहीं है ये नारा क्यों है क्या हिंदुस्तान में मुसल्मान कहां से आ गया मुगलों की जारती से मुगलों के कन्वर्जन्स से ही यहां पर मुसलिम पैदा हुए और ज हिंदुस्तानी हिंदू था और कन्वर्टर्ड है यह तो सबको पता ही है यह पता ही है अध्या में जो मंदिर बना है भावे मंदिर बना हुआ है तो क्या कहेंगे साभी है हमाए भगवाशी राम की एक जीत है आप वहाँ पर जो एक विवादि धाचा था जो बाबर के जमाने में बनाया गया आप इस चीज़ को ऐसे देखिए कि आयोध्या हमेशा से मंदिरों की नगरी रही है लोग कहते हैं कि वहाँ पर मंदिर नहीं थे एक मजजिद बनी मुगलों ने छेड़ छेड़ कर वहीं पर हिंदों की आस्था पर हमला किया जहां पर उनकी कहीं न कहीं उनके भगवानों के जनमिस्थान थे अरे चली अब भूल सुधार हो गया ठीक है सुधार हो गया तो ये भगवान राम की जीत है ना 500 साल के बार दुबारा वो चीज वापस हुई ऐसा खाली हिंदोस्तान में नहीं हुआ है आप देखिए ये जब वहां पर इस्पेन में मुगलों इसलाम ने हमला किया था वहां के एक चर्ज को मजजिद बना लिय भूलब Unsudhar हो गया ना काम ख intimacy और अब रात गयी बात गया थीक है अभी तो भात भूल सुधार होने हैं अभी तो बहूत सी चीजे बागी है चाशी बागी है मत्रा बागी है जहां पर जार्ती हिंदों के साथ में हुई है मुगलों ने की है वो सारी जार्तियों के निशान मिटाने बागी है आप कट्टर हिंदू हिर्दू हिर्दे समराट जितें नरायन सिंग को नियुता नहीं मिला कले अध्या में जाने का देखे वहां पर हम ये समझते हैं ये बड़ा प्रोग्राम था नियोता मिला ये कोई इज़त की बात नहीं है कि हमको मतलब इज़त नहीं मिली ते नियोता नहीं मिला अरे भाई आप इस वक्त पूरे देश का विदेश का हिंदू ये चा रहा है कि हम राम मंदिर पाउट जो व्यवस्था थी वी वी आईपी देश के परधान मंत्री संग संचालक वहां पर जो लोग इतने बड़े बड़े वी आईपी आ रहे थे उनकी सुरक्षा को लेकर भी लिमिटेड लोगों को बुलाया गया जितनी वो व्यस्था कर पाएं आयोध्या एक छोटी नगरी है लेकिन आप भी तो इस वक्त हिंदू धर्म के द्वजवाहाख हो तो हमको किसी ने रोका तोड़ी ना है और आपको कैसे आप से आवाज भुलं कर रहे हो हिंदू हिंद 35 किलो मीटर दूर है दो घंटे का जो द्या का सफर है जिस वक्त वहाँ पर हम देखेंगे इसी महीने में हम भी जाएंगे बगवाई शीराम क्योंकि हमको भी खुशी है हमने कल जो नजारा देखा तो हमने देखा कि जैसे हम जीवित हैं और स्वर्ग देख रहे हैं ऐसा न म census Πरे आ हैं हां तो रोडस हैं किसी के घर में घुसके किसी नारा थोड़िह ने लगा दिया रोडस है उन रोडस है अगर मुस्लीम आबादी आ रही है तो मुसल्मानों को जाएता था उनके सार्थ में आकर जैल शिर्याम लगाते और अब तो वक्त आ गया है ये मुसल्मानों को घल्ती सुधार नहीं चाहिए कैसी गल्ती? राम नाम ही सत्ते है हिंदुस्तान के अंदर जितना मुसल्मान है वो सब कनवर्टेड है उनको घर वाफसी करनी चाहिए मैं उनसे ये अन्रोट कर रहा हूँ उनको नियोता दे रहा हूं हिंदुस्तानी तमाम मुसल्मानों को कि वो वापस सनातन धर्म में आए और हिंदू, सनातनी हिंदू बनके अपनी गलती को जो उनी ने पहले की उसको सुधारे और हिंदुस्तान के अंदर सब, और यू भी गलती तीはは तो नयूता दे रहा हूं आना चाहिए अभी वक्त है आप देखो कि मुसल्मानों ने पूरी दुन्या में आतंग मचा रखा इस भारत को तो छोड़ो जो मुस्लिम मुल्क हैं वहां मुसल्मान खुश नहीं है आप करे पूरी दुनिया मातंग मचा रखा है दुनिया में सबस्यादा मुसल्मान भारत में रहते हैं कहां किसने आतंग मचा रखा है देखे यहाँ भारत में जो मुसल्मान रहते हैं तो हम उनसे इसी बात का नियोता दे रहे हैं कि आप अपने घर की तरह आप पहरे मुसल्मानों उन्हाता मचा रखा है भार के मुसल्मान तो बहले सांतिपूर तरीके से रहे हैं कहां तो मौका नहीं मिला है आप क्यूं बात ऐसी करते हो उनको मौका नहीं मिला है अभी आप तुनको मौका दे दो अभी कांग्रेस की हकूमत बनवा दो या अभी उत्तर पर्देद में समाजवादी की हकूमत बना दो फिर देखो कैसा मौका मिलता है किस तहा से हिंदों के ओपर जातिया शिरू हो जाती अब मौका नहीं मिला है तो आप शानती प्रेय हो तो ठीक है अच्छा है पर शानती प्रेय बने रहा हो आप हिंदोस्तान में बहुसंक्यक समाज की तरफ जो आपकी दिलों में नफरते हैं क्या हमने स्टेटमेंट्स नहीं देखें GOAC का स्टेटमेंट्स आते हैं GOAC क्या हैं इनके पुर्केyear खुद हिंदू थे आप इतने एंटी मुस्लिम कैसे होगे गैए एंटी मुस्लिम की बात नहीं है जारती जो जिसने की है वो जारती का उसको खम्यागा भोगतना जरूर पड़ेगा इस तरह से नहीं हो सकता कि आप ठीक है चौदा सो साल पहले इसलाम का इत्यास है और इस से पहले तो महमबस साहब के पुर्के खुद हम कहें कि सनातनी थे आप बल्यादान पुन ने भजन कर किरतन करके बगवान को याद करके भी तो अच्छे हिंदू बन सकते हैं कि आपको लगता है कि मुस्लमानों को गरियाने से यह आप अच्छे हिंदू कर देखे हिंदू है अब आप देखो बात उुठती है तो कही जाती है आजान के उपर है आजान आप देते हो या पत्ती जनक आजान है आजान में आप चेलेंज करते हो समिधान को आप दूसरे धर्मों को तैसेimet? अलाहू अक्बर कहते हो हम बलकुल इस बात पर आप से मुतमईन है God is great Yes, हम भी कहते हैं जिसको तुम मान रहा हो great है हमें कोई आपती नहीं है लेकिन उसके बाद तुम कहते हो ला इलाहा इलिल्ला यानि की अल्ला के अलावा कोई दूसरा पूजनी है नहीं है इस पर आपती है बाद नहीं है अल्ला, भगवान, इसवर इसवर के लिए, इसवर नहीं इसवर नहीं मुसल्मानों से लाहा का मतलब पूछो तो वो कहते हैं वो लाहा जिसने हम लोगों को सब को बनाया ठीक हमने मान लिया लेकिन उसके अलावा अगर अल्ला को आपको डिफाइन करना है तो अल्ला को आपको कुरान से ही समझना पड़ेगा अल्ला को आप किसी वेद से वाइबल से नहीं समझ सकते अच्छा आप करें आप दावत दे रहें नोता दे रहें कि सब वापस से हिंदू हो जाए और नहीं होंगे तो तुम को इसलाम की तरफ दौवत दि गई महमब्द ने दौवत दि उसी तहां से हम तुमको सनातनी होने की दौवत द दे रहें के वापस आओ इंसानित की तरफ सनातन से अच्छा कोई इंसानित के लिए दूसरा मख़ब है नहीं जो पूरे विश्व में मनुश के लिए बात करता है कोई धर्म जाती का कोई विवाद नहीं है मनुश के लिए बात करने वाला सनातन धर्म है आप किसी भी दूसरे धर्म को देख लो चाहे वो क्रिशन्स हो चाहे वो यहुदी हो चाहे वो मुसल्मान हो वो अपने लिए बात करते हैं मुसल्मानों में सिर्फ मुसल्मानों की ही बात की गई है यानि कि दूसरा कोई मख़ब को मानने वाला उनका दुश्मन है गहर मुसल्मान काफिर है काफिर का मतलब काफिर धर्म में अपने अपने मसले हैं हमारे हिंदों धर्म में का मसले हैं अपने बहुत अपस मसले हैं जात पात के जात पात एक अलग इशू है वो एक वैवस्थाए है और इसको अब जादातर लोग मान भी नहीं रहें और ये बहुत अच्छा हिंदों के बदल दी चलिए देखे तो दोस्तों ये हैं वसीम रुजी जो पहले हुआ करते थे अब तो जिते नारायन तागिये हैं तो दोस्तों इनके हिसाब से सिर्फ सनातन धरमी अच्छा है और सारे धरम गुरे हैं तो दोस्तों आप लोग ने देखा इस पतकान भाई में कितनी वीडियो को लाइक चैनल पर अभी तक ना है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल्कुल ना भूलें क्योंकि आने वाली वीडियो की नौटिपिकेशन आप लोग मिस्त ना कर सकें मिलते हैं किसी नेक वीडियो में तब तक के लिए अल्ना अफिश है